आपका प्रश्न है कि जब हम मंत्र जप करते हैं तो क्या अलग-अलग मंत्रों के लिए अलग-अलग माला का प्रयोग किया जाना चाहिए या एक ही माला? नागा बाबा कहते थे कि गरीब और अमीर में क्या अंतर है, कि गरीब और अमीर में क्या अंतर होता है। उन्होंने कहा अमीर, मुझे थोड़ा सा भूल गया, कुछ ऐसा था कि अमीर तब खाता है, अमीर वो कब भोजन खाना चाहिए गरीब और अमीर को? अमीर तब खाए जब उसका मन करे, गरीब तब खाए जब उसको मिल जाए। सो, अब साधना पर निर्भर करता है कि आपको माला बदलनी है या वही। कुछ पुरुश्चरण ऐसे होते हैं जिसमें किसी विशेष माला का ही प्रयोग होता है। किसी में मूंगा की माला होगी, किसी में हो सकता है हड्डियों की माला हो, इंसान की या किसी और की या अपने आसपास वाले की। <laughs> कहीं मुझे ऐसी लगा कोई गुस्सा है तो बोल सकते तुम्हारी माला की हड्डियां बना के तो मैं जप कर डालूंगा। <laughs> अच्छा डायलॉग है ना, ऑलराइट। तो समझ गए थे, बढ़िया। <laughs> आप Now I'm laughing, I can't stop it. आपका प्रश्न इतना बुरा नहीं था एक्चुअली, और ना ही इतना व्यंग्यात्मक था, परंतु इतना सीरियसनेस देखकर <laughs> मुझे लगा थोड़ा सीडी को चेंज किया जाए। So anyway the answer is कि ये साधना पर डिपेंड करता है। यदि आप एक ही देवी एक ही देवता की साधना कर रहे हैं तो आपके पास दो मार्ग हैं। पहला, आप उसी माला में <laughs> ऊर्जा का प्रवाह करते रहें, वो माला सिद्ध हो जाती है। परंतु कई बार यदि पुरुश्चरण मिला होता है तो सारा सामान जो है जल प्रवाह करना होता है। सारे पूजा द्रव्य साधना खत्म होने पर, इंक्लूडिंग आसन। कुछ ऐसे होते हैं कि आसन आप रख लेते हो, फिर वो आपने दस वर्ष बीस वर्ष उसमें जो जप किया, तीस वर्ष, वो आसन जो है आपकी ऊर्जा को रखता है संजोकर। जैसे कुछ लोग घड़ियां रखते हैं, आने वाली जनरेशन को दे देते हैं ना, बेटा ये मेरी घड़ी अब तुम रख लो, उसने आगे दे दी, आगे दे दी।
तो ऐसे ही गुरु जो है हो सकता है अपना आसन, अपना कमंडल, अपना वस्त्र, अपनी माला कुछ ऐसे दे दे। और ठीक वैसे ही परिवार में यदि किसी व्यक्ति ने साधना की हो तो वो आगे किसी को वो दे सकता है। तो ये साधना पर निर्भर करता है। कोई हर्ज नहीं है कि आप एक ही माला के ऊपर करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो और उसको सिद्ध कर लो। वो माला में फिर इतनी ऊर्जा जो है एकत्रित हो जाती है। क्या आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिला? Okay, thank you.